Hi learners, hope you guys are doing good. Myself CA Girish Agrawal स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पे। आज का मेरा टॉपिक है demonetization by CA Girish Agrawal. मैं आपको बताने वाला demonetisation क्या होता है और क्या इंपैक्ट हुआ था, कब आया था, क्या हुआ था इसमें और इसका क्या इंपैक्ट पड़ा, क्या इकोनॉमिक असर पड़ा। दो चार पॉइंट्स है जो हमारे सीबीएसई के लिए इंपॉर्टेंट है तो डिस्कस करेंगे। सबसे पहले demonetisation अनाउंस किया गया था 8 नवंबर 2016 को। क्या गाइस, 8 नवंबर 2016 को हमारे देश के मुख्य, हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर साहब, प्राइम मिनिस्टर साहब आए और उन्होंने अनाउंस किया कि अब से हमारे देश में 500 और 1000 रुपए की करेंसी लीगली एक्सेप्ट नहीं होगी, वो अब एक लीगल टेंडर नहीं होगा। अगर आपके पास वो है तो वो अब एक वैलिड करेंसी नहीं है, उन करेंसी की कोई वैल्यू नहीं है। आपको वो करेंसी अब बैंक में जाके जमा करनी पड़ेगी और बैंक आपको उसके बदले नई करेंसी देगा। बट गाइस, जब आप बैंक में अगर पैसा जमा करने जा रहे हो तो सबसे बड़ी समस्या यही थी कि गाइस क्या वो आपके पक्के का पैसा था, क्या आपके पास सही में पैसा था? अगर वो आपकी एक ब्लैक मनी थी तो आप कैसे करके दिखाते? आपके पास आपने 50 लाख रुपए मोदी जी को दिखाए नहीं और 50 लाख बैंक को जाके कन्वर्ट कर दो, नहीं। जितने आपके बैंक अकाउंट में थे या जो एक्चुअली आपके इनकम टैक्स रिटर्न में कैश बैलेंस था उसी को कन्वर्ट कर सकते हैं, थोड़ा बहुत और। तो ये बहुत बड़ा एक स्टेप था against the black money, against the against the tax evasion people, against the people who are not paying tax correctly. तो ये सारी चीज़ों के रिलेटेड ये एक स्टेप लिया गया था। इसके चक्कर में गाइस पूरे हमारे इकोनॉमी में लगभग गाइस 86% करेंसी, कितनी हमारी इकोनॉमी की गाइस लगभग 86% करेंसी वैलिड नहीं रही थी, पूरी की पूरी 86% करेंसी वैलिड नहीं हो गई थी। People of India had to deposit, इनको बैंक में डिपॉजिट करना पड़ता था और उसको विड्रॉ करना पड़ता था। बट एक रिस्ट्रिक्शन थी, एक हद तक कि आप डिपॉजिट कर सकते थे, विड्रॉ कर सकते थे, बहुत सारे रूल्स बने थे। तो एम क्या था सबसे पहले demonetisation का कि जो करप्शन से जो पैसा घूमता था या इलीगल एक्टिविटीज में जो पैसा घूमता था या इलीगल एक्टिविटी बिजनेसेस में जो पैसा घूमता था, अब वो सारा का सारा पैसा ब्लैक मनी जो था वो ब्लैक मनी अब जिसके घर पे है तो घर पे पड़े रहने दो। अगर तुमको डिस्क्लोज नहीं करना हमें कोई दिक्कत नहीं है, उतना पैसा इकोनॉमी से गायब। लेकिन अगर तुम्हें उसे डिस्क्लोज करना है तो तुमको उस पर बहुत हैवी टैक्स भरना पड़ता था और गाइस ट्रस्ट मी वो टैक्स 40-50% के आसपास आ जाता था। तो एक बहुत ही बड़ा मेजर रिफॉर्म हमारी देश की सरकार ने अगेंस्ट दिस ब्लैक मनी लिया था, दैट्स अ demonetisation. जिसका डेट, दो चीज इसमें अभी तक याद करने की जरूरत है कि demonetisation आया था 8 नवंबर 2016 को और उसके आने के बाद लगभग 86% करेंसी, कितनी 86% करेंसी हमारी वैलिड नहीं रही थी। 8 नवंबर 2016 को यह आया था और उससे 86% करेंसी जो भी हमारी मार्केट में घूम रही है <coughs> वो हो गई थी <coughs> इनवैलिड। अब गाइस हम इसके पढ़ते हैं कुछ इंपैक्ट फीचर्स क्या थे।
Demonetization is viewed as a tax administrative measure. Cash holdings, जिसके पास कैश थे, they have started declaring कि हाँ भाई मैं हार मानता हूँ, मेरे पास पैसा है, बोलो कितना चाहिए, कितना टैक्स चाहिए, ठीक है। जिसके पास पहले से, अब किसी ने पहले से डिक्लेयर करके रखा है कि रिटर्न फाइल कर रहा है, उसने बता के रखा है मेरे पास 1 लाख रुपए कैश बैलेंस है, तो उसको क्या दिक्कत है, तो एकदम सीना थोन, सीना तान के चलेगा, बैंक में 1 लाख रुपए देगा, 1 लाख रुपए के नहीं नोट पाएगा। बट गाइस अगर किसी के पास कैश ही नहीं है, अब किसी के पास वो कैश बैलेंस ही नहीं है, पर उसके पास दिख रहा है, उसका रियलिटी में कैश है, तो भाई डिक्लेयर करो। पर जैसे आप अपनी इस ब्लैक मनी को डिक्लेयर करोगे, आप अपनी अनअकाउंटेड पैसे को डिक्लेयर करोगे, तो मोदी जी तो बोलेंगे ना निकालो पैसे, भरो टैक्स। टैक्स तो लगता ही लगता था गाइस, टैक्स के साथ इसमें लगती थी पेनल्टी, और अगर जब आपका अमाउंट बहुत बड़ा होता था ना तो उसमें टैक्स और पेनल्टी इक्विवेलेंट लग जाती थी, मतलब लगभग 50-60% की आपकी टैक्स और पेनल्टी मिलके आता था, तो लगभग आधे से ज़्यादा पैसा सरकार को चले जाता था। तो इसलिए इस, इस स्टेप का कहीं ना कहीं मोटिव यही था कि अब मोदी सरकार टैक्स की चोरी बर्दाश्त नहीं करेगी। आप जिस इकोनॉमी में रह रहे हो उस इकोनॉमी में तो आप टैक्स की चोरी नहीं कर सकते। यहां पे अब बिल्कुल भी टैक्स चोरी बर्दाश्त नहीं करेगी सरकार। अब आप टैक्स इवेड नहीं कर सकते, आपको सिस्टमैटिकली पैसे कमाना है तो करो, भरना पड़ेगा। गाइस इसका एक और मैं आपको लिंक बता सकता हूँ। इसलिए demonetisation के तुरंत बाद ही हमारे गवर्नमेंट ने जीएसटी ला दिया था, ताकि अगर थोड़ा बहुत भी कहीं स्कोप था तो वो भी एडजस्ट हो जाए, और उसके बाद सारा सिस्टम एकदम सिस्टमैटिकली चलने लगा। इसलिए आज हमारे देश में ब्लैक मनी का सर्कुलेशन बहुत कम हो चुका है और वाइट मनी का सर्कुलेशन काफ़ी बढ़ चुका है, ठीक है। तो ये सबसे मेन स्टेप इसका ये था कि demonetisation से टैक्स एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स, कि टैक्स को मेजर करना, टैक्स को मतलब टैक्स अच्छे से चलना। एक दूसरा demonetisation के टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन की वजह से गाइस अब बहुत सारे लोग ने अपने पैसे डिक्लेयर किए, पैसों को बैंक अकाउंट में रखा। अब जब इंडिया के बैंक अकाउंट में पैसा आने लगा, जब इंडिया के बैंक अकाउंट में पैसा आने लगा तो ये पैसा बैंक अकाउंट में नहीं रहता था, क्योंकि हमारे इंडिया के सेविंग अकाउंट में 3-4% इंटरेस्ट मिलता था। तो अब ये पैसा सेविंग अकाउंट से financial market, stock market, bond market, mutual funds में बहुत हुआ। इसलिए आप नोट करोगे तो 2016 से आज 2022 तक स्टॉक मार्केट में, म्यूचुअल फंड में इनफ्लोज डबल हुए, बहुत ज़्यादा पैसा गया, बहुत ज़्यादा मार्केट बढ़ रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं लोग पैसा लगा रहे हैं। क्योंकि आज लोग जब वाइट का पैसा कमाते हैं तो वाइट के पैसे को लोग यही सोचते हैं कि बैंक में रखने से अच्छा है क्यों ना हम इसको कहीं ना कहीं कोई फाइनेंशियल मार्केट वगैरह में क्या कर दें, इनको हम कहीं ना कहीं क्या करें, किसी ना किसी फाइनेंशियल मार्केट में हम इन्हें इन्वेस्ट कर दें।
Though much of the cash that has been deposited in the banking system is bound to be withdrawn, but जो जो नया पैसा है, कुछ तो निकाला गया, बट जो नया पैसा है वो मार्केट, अब जब बैंक के पास पैसा आया तो बैंक भी लोन देगी। अब जब बैंक के पास बहुत पैसा है लोन देने के लिए तो बैंक भी तो इंटरेस्ट रेट क्या कर देगी। उसी टाइम पे गाइस हमारे इकोनॉमी में ये इंटरेस्ट रेट भी क्या हो गए, ये इंटरेस्ट रेट भी काफी कम हो गए। तो काफी कम इंटरेस्ट रेट पे लोगों को पैसा मिलने लग गया। तो demonetization leads to channel savings into through much of the cash that has been deposited is bound to be withdrawn. Deposit offered by the bank will continue to provide a base loan. ये लोन प्रोवाइड करने लगे at a lower interest rate. Next, another feature of demonetization is to create a less cash और कैश लाइट इकोनॉमी. जैसे आपने देखा ना, अब जब गाइस, अब जब सब चीज़ें सब वाइट होने लगी ना, तो सब online payment, digital payment, digital India, उसी टाइम पे इंडिया ने डिजिटल इंडिया मूवमेंट भी लॉन्च किया 2017 में, आई गेस 17-18 में, जहाँ पे digital India, digital India, UPI और यूपीआई ट्रांजैक्शंस के मैं बात करूँ तो guys transaction India one of the highest है पूरे वर्ल्ड में। यूपीआई ट्रांजैक्शन में इंडिया हाईएस्ट है। आपको कुछ फैक्ट्स बता दूं तो आप एक बार में, एक दिन में 1 लाख रुपए ऑन द स्पॉट किसी भी बैंक अकाउंट में अपने यूपीआई आईडी से ट्रांसफ़र कर सकते हैं। यूपीआई की एक लिमिट होती है 1 लाख पर डे, 1 लाख रुपए पर डे आप कभी भी ट्रांसफ़र कर सकते हो, even bank account, phone number या ई वॉलेट, जहाँ भी आपको ट्रांसफ़र करना हो। तो इसके वजह से इंडिया में ये डिजिटल इंडिया भी बहुत उमड़ा उसकी वजह से। और डिजिटल इंडिया मतलब अब हमारी economy were moving towards a cashless economy या कैश लिट, कैश लाइट इकोनॉमी, कि भाई कैश मूवमेंट ज़्यादा नहीं होता था, अब लोग ज़्यादा फोकस किस पे करते थे, ये ई कैश वगैरह पे। Though there are arguments against this digital transaction use. हाँ, लेकिन अब इसके कुछ दिक्कतें भी थी। देखो आज भी है कि डिजिटल कैश को अगर आपको करना है तो आपको अब यंग एज कर सकती है, बस एक एज के ऊपर वालों को स्टिल थोड़ी सी दिक्कत होती है, सेलफोन्स स्कैम्स होते हैं और साथ साथ में यू नो आपको मशीन्स होनी चाहिए, आपको यूपीआई की नॉलेज होनी चाहिए, हैकिंग से आपको बचना चाहिए। तो थोड़ा सा इंटरनेट आते ही थोड़ा सा ये दिक्कत, ये समस्या भी आ जाती है जिसका हमें, जिससे हमें लड़ना पड़ता है, जिससे हमें फेस करना पड़ता है। नेक्स्ट, तो this is interconnected on the contrary of counter balance understanding formal economy. तो इससे लेकिन अब जब ये ये सारी चीज़ें हुई ना, इससे कहीं ना कहीं मोटिव एक ही निकल के आता है कि लोगों के पैसे बचे और टैक्स की चोरी होना कम होने लगी। ये हमारे देश के लिए एक बहुत ही बड़ा मेजर रिफॉर्म माना जाता है जो हिस्ट्री में गिना जाता है। इसलिए डेट याद रखना, demonetisation का डेट था 8 नवंबर 2016, 86% चार चीज़ जो चीज़ें हुई, एक था टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन ईजी हुआ, अब दूसरा कि हमारे देश में टैक्स की चोरी बर्दाश्त नहीं होगी, आप करोगे तो आपको पेनल्टी लगेगी। अब बहुत ज़्यादा पैसा फाइनेंशियल मार्केट में आने लगा और एक कैशलेस इकोनॉमी के टूवर्ड्स हम मूव करने लगे, डिजिटल इंडिया वगैरह के हम मूव करने लगे और हमारा देश इस तरीके से आगे ग्रो किया। आई होप आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तब तक के लिए मिलता है नेक्स्ट वीडियो पे। Bye guys.